देखिए दोस्तों, हमारी Veerbhumi express Nandol Dehgam railway station पे आ चुकी है। आप
रखियाल से लेकर पूरा प्रांतिक तक वायरिंग का कर दिया गया है। उसको जो भी काम जो बाकी है उसको कर।
तलोद का स्टेशन ये कुछ ऐसा दिखता है। देखिए ये अभी इधर सीमेंट वगैरह का काम बाकी है, इसके लिए बिल्कुल तैयार है इधर। तो आप देख सकते हैं 15-20 दिनों में ये काम कंप्लीट कर लिया जाएगा, कर लिया गया है।
शामलाजी से हिम्मतनगर के बीच में वायरिंग का काम बिल्कुल चालू हो चुका है दोस्तों। तो
जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे दोस्तों। फिलहाल मैं हूं आपके सामने, देख रहा हो नांदोल दहगाम रेलवे स्टेशन पे। और आज की डेट ऑफ जर्नी बता दूं मैं 21 अप्रैल 2024 और अभी के दोपहर के बजे है करीबन 2:35। अभी दोपहर का टाइम है और गर्मी काफ़ी तेज़ हो रही है दोस्तों। के लिए नई अपडेट लेके मैं आपके सामने फिर से एक बार हाजिर हूँ दोस्तों। आप लोग सोच रहे हो कि काफ़ी दिनों से ये अपडेट इस रूट की आपको देखने को नहीं मिली होगी दोस्तों, पर कोई कारणवश, टेक्निकली कारण और थोड़े मेरे पर्सनल वजह से कारण मैं आपके लिए वीडियो नहीं ला पाया था, उसके लिए तहे दिल से आपके लिए माफ़ी चाहता हूँ। और एक बार आपके लिए मैं फिर से ये नई अपडेट लेके हाजिर हूँ दोस्तों। तो देखिए मेरे सामने आप नांदोल दहगाम रेलवे स्टेशन का नज़ारा देख पा रहे हैं, आप देख सकते हैं। अभी अभी कल ही यानी कि 20 अप्रैल को कल ही असारवा अहमदाबाद से रखियाल के बीच CRS का ट्रायल हुआ है लोगों का, और शायद वो सक्सेस ही है, कुछ काम ही ऐसा सुनने में नहीं मिला है। बहुत ही जल्दी ही इसका अप्रूवल भी आपको देखने को मिले जाए दोस्तों। और ओवरऑल Dungarpur से बात करें बिछीवाड़ा तक, वहाँ तो ऑलरेडी काम ख़त्म करके उसको अप्रूवल भी दे दिया गया है दोस्तों। तो आज के लिए हम आपके लिए जर्नी लेके आए हैं 19316 यानी कि वीरभूमि एक्सप्रेस में, जो कि हम नांदोल दहगाम से आपको Dungarpur की ओर लेके जाएंगे और वहाँ तक दिखाएंगे कि कितना काम हुआ है ऑलरेडी और कितना काम अभी बाकी है। ऑल ओवर बात करें वेस्टर्न रेलवेज़ की, तो रखियाल से प्रांतिक का काम अभी बाकी है, वो चल रहा है अभी। अभी देखते हैं, मैंने भी काफ़ी 20-25 दिन से मैंने भी आपको देखा नहीं है। अभी देखते हैं कितना हुआ है कि कितना नहीं हुआ, मैं आपको वीडियो में ज़रूर दिखाने की कोशिश करूँगा। और हिम्मतनगर से शामला जी का कितना हुआ है वो भी आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए दोस्तों, गाड़ी का इंतज़ार करते हैं। वीरभूमि एक्सप्रेस करीबन यहाँ पे 2:50 का टाइम है नांदोल दहगाम स्टेशन पे, अभी तक आई नहीं है।
अभी करीबन 15-1 मिनट का समय बचा है, तो गाड़ी का इंतज़ार करते हैं, फिर मैं आपको अपडेट देने की कोशिश करता हूं। तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे नए आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इंतज़ार करते हैं, फिर मैं मिलता हूं ट्रेन आने के बाद। देखिए दोस्तों, हमारी Veerbhumi express Nandol Dehgam railway station पे आ चुकी है, आप मेरे सामने देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, गाड़ी आ चुकी है स्टेशन पे और गाड़ी में चलते हैं, फिर आपको जर्नी कराते और दिखाते हैं कि काम कहाँ तक और क्या पहुँचा है वो।
दोस्तों आप मेरे सामने ये देख रहे हैं, ये हम लोग रखियाल से तलोद होके प्रांतिज के बीच में अब हमारी गाड़ी चल रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पूरा के पूरा रखियाल से लेकर पूरा प्रांतिज तक वायरिंग का कर दिया गया है। उसको जो भी काम जो बाकी है उसको कर दिया गया है, बस फाइनलाइज काम अभी बाकी है दोस्तों। देखिए हम लोग अभी तलोद पहुंचने वाले हैं, आप देख सकते हैं मेरे सामने आप देख रहे हैं हम लोग तलोद पहुंच चुके हैं।
देखिए दोस्तों, इधर रिनोवेशन किया जा रहा है स्टेशन का, प्लेटफॉर्म का, देख सकते हैं आप। देखिए दोस्तों, अभी इधर पोल खड़े कर दिए गए हैं, जो बड़े रहते हैं वो देख सकते हैं। अभी हॉरिजॉन्टल पोल खड़े करने का काम किया जा रहा है, वर्टिकल तो हो चुके हैं, सीमेंट वगैरह भी भर दिया गया है। देखिए देखिए ये वर्टिकल हो चुके हैं और इस तरह हॉरिजॉन्टल की तैयारी की जा रही है। देखिए तलोद का स्टेशन ये कुछ ऐसा दिखता है। देखिए ये अभी इधर सीमेंट वगैरह का काम बाकी है। आगे देखते हैं, तलोद तक तो वायरिंग हो चुकी है, रखियाल से तलोद तक की वायरिंग हो चुकी है। अभी रखियाल तलोद से देखते हैं कहाँ तक होती है। देखिए ये सामने ओवरब्रिज का काम चल रहा है। देखिए सामने आप देख पा रहे हैं जो मशीन खड़ी है वो ओवरब्रिज का काम करा जा रहा है। चलिए देखते हैं अभी तलोद के आगे कुछ काम हुआ है कि नहीं हुआ उसका। बाकी तलोद तक तो काम कर लिया गया है। हाँ देखिए सिंगल वायर खींची है अभी। देखिए तलोद से आगे अभी सिंगल वायर मुझे देखने को मिल रही है, अगर आप देख पा रहे हो। ये देखिए सिंगल वायर खींची है, आप देख पा रहे हैं। आप मान के चलो कि मई तक प्रांतिक तक का काम कंप्लीट कर लिया जाएगा ऐसा लग रहा है। अभी एक आध महीना ये काम गिरेगी इसके स्टेशन से चलेगी, मुझे ऐसा लग रहा है। देखिए सिंगल वायर अभी खींचा है और कहाँ तक खींचा है वो तो अभी देखने को मिलेगा आगे वायरिंग चेक करते हैं। यहाँ से डबल वायर है, यहाँ से आप डबल वायरिंग की जा रही है। देखिए मई के 15 मई तक ये काम शायद कंप्लीट हो सकता है ऐसा मुझे, फिर भी देखते हैं क्या होता है। चलिए दोस्तों आगे मिलते हैं, वीडियो में बने रहिए। दोस्तों प्रांतिक तक ऑलरेडी वायरिंग का काम हो चुका है, थोड़ा बहुत अभी बाकी है वो अभी चल रहा है, बाकी ऑलमोस्ट काम हो चुका है। रखियाल से प्रांतिक तक का वायरिंग खींच ली गई है, जो भी फाइनल वर्क रहता है वही चल रहा है अभी दोस्तों। देखिए हम लोग प्रांतिक स्टेशन पहुंच चुके हैं, आप देख सकते हैं मेरे आगे। यहाँ तो तीनों के तीनों, दो लोक लाइन और एक मेन लाइन खींच के तैयार है, रेडी। जैसे ही वो रखियाल वाली लाइन जुड़ेगी वैसे ही इधर CRS के लिए बिल्कुल तैयार है इधर तो आप देख सकते हैं। रखियाल से हिम्मतनगर का सर्व जो CRS है वो एक साथ शायद मई के पहले वीक या दूसरे वीक में हो जाएगा दोस्तों।
चलिए दोस्तों आगे हिम्मतनगर चलते हैं, फिर हिम्मतनगर पे क्या अपडेट है वही मैं आपको दिखाने वाला हूँ। अब सीधा आपको मिलता हूँ हिम्मतनगर स्टेशन पे। दोस्तों हम हिम्मतनगर पहुँचने वाले हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल हिम्मतनगर स्टेशन पे हम लोग एंटर हो रहे हैं और हिम्मतनगर तक पूरा के पूरा वायरिंग बिछा दी गई है। और मैंने आपको पहले ही बताया रखियाल और प्रांतिज के बीच में थोड़ा बहुत जो भी फाइनलाइज काम बाकी है वो अभी वर्क चल रहा है। अगले कुछ 10 से 15-20 दिनों में ये काम कंप्लीट कर लिया जाएगा। तो तब तक वेस्टर्न रेलवे का जो भी काम है वो कंप्लीट शायद 15 मई तक वो कंप्लीट कर लिया जाएगा, ऐसा मुझे लग रहा है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हिम्मतनगर पे पहुंच रहे हैं, देखते हैं हिम्मतनगर पे टोटल 3 लुक लाइन और एक मेन लाइन है। तो काम जो भी फाइनलाइज काम हुआ है कि नहीं हुआ देखने फिर मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं आप अभी हम लोग हिम्मतनगर एंटर हो रहे और फाइनलाइज काम कर लिया गया है। आप देख सकते हैं, देखिए पूरा का पूरा फाइनलाइज काम हो चुका है हिम्मतनगर तक। देखिए स्टेशन का काम जो भी है थोड़ा बहुत रहता हो वो अब कर लिया जाएगा। बाकी यहाँ तो ऑलमोस्ट 95% से ऊपर का काम हो चुका है। देखिए दोस्तों ये पूरा के पूरा बिछा दी गई है और अभी हम लोग हिम्मतनगर स्टेशन पहुंच चुके हैं दोस्तों। और आपको एक और खुशखबरी बता दूं, हिम्मतनगर से खेड़ब्रह्मा की ओर जो लाइन जाने वाली है उसका वहाँ पे स्लीपर भी बिछाने का काम बहुत तेज़ गति से करा जा रहा है दोस्तों। वहाँ पे भी स्लीपर बिछा दी गए हैं। अभी अगर कैप्चर होता है तो मैं आपको ज़रूर उस लाइन को कैप्चर करने की कोशिश करता हूँ। देखते हैं वहाँ हमें देखने को मिलते हैं कि नहीं मिलते। बाकी स्लीपर वहाँ आ चुके हैं दोस्तों और वहाँ से स्लीपर और जो भी पटरियाँ हैं वहाँ बिछाने की कामगिरी अब बहुत तेज़ गति से करी जा रही है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हिम्मतनगर के आगे निकलते हैं। बाकी हिम्मतनगर तक तो ऑलरेडी काम कर लिया गया है, मैंने आपको पहले भी बता दिया है और आप अभी भी दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ तक पूरा काम कंप्लीट कर लिया गया है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं, मैं आपको हिम्मतनगर के आगे निकलते हैं फिर मैं आपको मिलता हूँ। 2 मिनट के हॉल्ट के बाद हम हिम्मतनगर स्टेशन से निकल चुके हैं और आगे मैं आपको ले चलता हूँ। देखते हैं आउटर पे कितना काम हुआ है, फिर आगे जाके बताने की कोशिश करता हूँ दोस्तों। तो चलिए हिम्मतनगर को क्रॉस करते हुए सामने एक मालगाड़ी खड़ी है, देखिए ऑलमोस्ट फाइनलाइज काम कर लिया गया है। जो भी थोड़ा बहुत बाकी हो वो करा जाएगा, बाकी ऑलमोस्ट काम कर लिया गया है।
आउटर तक ही उसका वायरिंग किया है, बाकी आउटर से वायरिंग बाकी है दोस्तों। जैसे ही हिम्मतनगर का आउटर से बाहर निकलते हैं वैसे ही वायरिंग अभी नहीं किया है, बाकी हिम्मतनगर का आउटर तक वायरिंग हुआ है दोस्तों। देखिए दोस्तों, हिम्मतनगर आउटर पे अभी काम बाकी है अभी वायरिंग का, आप देख सकते हैं। और आपको सामने देखने को मिलेगी जो खेड़ ब्रह्मा वाली लाइन, देखिए सामने को आपको देखने को मिल रही है। देखिए स्लीपर आ चुके हैं सामने, आप देख पा रहे हैं। देखिए सामने आपको स्लीपर देखने को मिल रहा है और जल्दी ही इसका काम चालू होगा स्लीपर बिछाने का। देखिए दोस्तों, हिम्मतनगर के आउटर से बाद वायरिंग का काम अभी जो भी नॉर्थर्न वेस्टर्न रेलवे का है वो अभी बाकी ही है, देख सकते हैं आप। पिछली बार भी मैंने दिखाया था, वैसे ही का वैसे ही पड़ा है। अभी देखते हैं आगे कहाँ तक हुआ है, मैं आपको दिखाने की कोशिश जरूर करूँगा। अब आप सोच सकते हैं कि ये काम कब तक पूरा हो सकता है। अभी तो आप क्रॉस आर्म और ब्रैकेट लगाने का कुछ जगह पे अभी बाकी है ही है और अर्थिंग भी नहीं लगाया अभी तक।
दोस्तों हम लोग अब शामलाजी पहुंचने वाले हैं और शामलाजी से पहले पहले यहाँ पे वायरिंग का काम चालू कर दिया गया है। आप देख सकते हैं अच्छे से। करीबन शामलाजी यहाँ से 2-3-4 किलोमीटर की दूरी पे होगा और यहाँ पे वायरिंग का काम चालू कर दिया है। मतलब कि शामलाजी से हिम्मतनगर के बीच में वायरिंग का काम बिल्कुल चालू हो चुका है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आप एंजॉय करिए, आप देखिए कहाँ तक वायरिंग हुआ है। आप इसको फिर रिव्यूज़ को आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिए।
दोस्तों हम शामलाजी रोड स्टेशन पहुंच रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पोल तो खड़े कर दिए गए, स्टेशन का वायरिंग का काम बाकी है। और एक मैं आपको खुशखबरी बता दूं, शामलाजी रोड से हिम्मतनगर के बीच में, सॉरी, और वही रूट पे शामलाजी और सुनक मतलब कि रायगढ़ रोड के बीच में कुछ 4-5 किलोमीटर का वायरिंग अभी कामगिरी हुआ है। अभी मैंने आपको वीडियो में देखने को मिला होगा, वो शामलाजी से लेकर रायगढ़ के बीच का जो भी 4-5 किलोमीटर का वो वायरिंग का काम अभी हुआ है। अभी काफ़ी काम बाकी है इस लाइन पे। नॉर्थर्न वेस्टर्न रेलवेज़ के द्वारा बहुत सारा काम अभी आपको बाकी देखने को मिलेगा दोस्तों। अभी हम लोग शामलाजी रोड स्टेशन पहुंच चुके हैं। अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पूरा पोल तो खड़े कर दिए गए हैं, बाकी यहाँ भी वायरिंग का काम अभी बाकी देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो अब सीधा अब हम लोग बिछीवाड़ा रुकेंगे इसके बाद, तो देखते हैं। वैसे भी मैंने आपको पहले भी बताया था कि शामलाजी और तक तो वायरिंग मैंने पहले भी दिखाई थी आपको, शामलाजी तक तो वायरिंग बिछा दी गई है, पर अब उसका फाइनलाइज काम कहाँ तक पहुँचा है वो भी आपको दिखाने को मिलेगा दोस्तों। तो चलिए चलते हैं आगे, फिर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए सब सामान यहाँ पे पहुँच चुका है, आप देख सकते हैं। अभी कामगिरी बाकी ही है, कुछ ही दिनों में यहाँ पे भी कामगिरी शुरू हो जाएगी। देखिए दोस्तों, यहाँ शामलाजी रोड तक का काम कंप्लीट कर लिया गया है, आप देख सकते हैं अच्छे से डबल वायरिंग के साथ पूरा कर लिया गया है ये।
देखिए दोस्तों, लुसड़िया में वायरिंग हो चुकी है। दोस्तों हम बिछीवाड़ा स्टेशन पहुंच चुके हैं और आप देख पा रहे हैं यहाँ पे तक आपको मैंने पहले ही बता दिया था कि यहाँ तक ऑलरेडी काम पूरा कर लिया गया है, यहाँ तक पूरा अप्रूवल दे दिया गया है, जो कि इलेक्ट्रिफिकेशन का ट्रायल भी हो चुका है और CRS भी यहाँ तक पूरा कर लिया गया है। देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं बिछीवाड़ा स्टेशन अभी लुसड़िया तक ऑलरेडी काम पूरा कर लिया गया है। छोटा मोटा काम अभी बाकी है। अभी हिम्मत और शामलाजी तक शायद अगले वीक तक पूरा कर लिया जाएगा और शामलाजी से हिम्मतनगर के बीच में जो भी काम बाकी है अभी वो वायरिंग का काम होना है, अभी वो चल रहा है दोस्तों। अभी करीबन एक आध महीना और लग सकता है यहाँ पे, मई आप पूरा ही गिन लो, जून तक शायद यहाँ पे पूरा काम कर लिया जाएगा, ऐसा मुझे लगने लगा है दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये पूरा के पूरा बिछीवाड़ा स्टेशन काम के भी पूरा कर लिया गया है। तो अब सीधा मैं आपको मिलता हूँ Dungarpur रेलवे स्टेशन दोस्तों। दोस्तों हम Dungarpur स्टेशन पहुँच चुके हैं। आप मेरे सामने देख पा रहे हैं, मैंने आपको पहले ही बताया Dungarpur से बिछीवाड़ा का इलेक्ट्रिफिकेशन का काम ऑलमोस्ट कंप्लीट करके CRS भी कर लिया गया है। तो चलिए दोस्तों स्टेशन पे चलते हैं और स्टेशन पे क्या अपडेट है मैं आपको वहीं जाके आपको दिखाने की कोशिश करता हूं दोस्तों। देखिए दोस्तों, स्टेशन Dungarpur स्टेशन पहुंच चुके हैं।
नहीं है,
गाड़ी स्लो कर दिया।
स्टेशन आया।
Dungarpur ये बाजू ये बाजू ये बाजू।
हाँ Dungarpur एक नंबर पे जाएगी उस तरह। देखिए दोस्तों, दो लुक लाइन का काम अभी भी बाकी ही देखने को मिल रहा है। अभी देखिए, आप देख सकते हैं अभी वहाँ पे वायरिंग का काम अभी नहीं किया गया है। बाकी अमृत भारत योजना के तहत Dungarpur स्टेशन को विकसित किया जा रहा है, उसकी क्या अपडेट है हम लोग उतर के आपको अपडेट देने की कोशिश करते हैं। बाकी जो ब्लॉक वगैरह है वो सामने आप देख सकते हैं। अभी यहाँ पूरा अभी काम बाकी है। देखिए आप सामने देख रही है कि पूरा अमृत भारत योजना के तहत काम किया जाना है। शेड वगैरह का काम देखो, शेड को पेंट ही करा जा रहा है अभी, देख सकते हैं आप। अभी काफ़ी ऐसा काम आपको देखने को मिलता है दोस्तों। चलिए दोस्तों नीचे उतरते हैं, फिर मैं आपको और अपडेट देने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों 179 किलोमीटर की जर्नी करके हम लोग ये Dungarpur रेलवे स्टेशन पहुंच चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ से काफ़ी ऐसी भीड़ आपको देखने को मिल रही है। देखिए बहुत सारी भीड़ यहाँ पे Dungarpur में उतरी है अभी। देखिए पूरी गाड़ी आज पैक थी दोस्तों, जो भी जनरल क्लास थे वो भी पैक थी और स्लीपर भी काफ़ी ऐसे पैक देखने को मिले हैं। अभी काफ़ी गाड़ी को रश मिलने लगा है पहले के मुकाबले। और आप देख सकते हैं यहाँ पेंट वगैरह का काम किया जा रहा है। देखिए आप देख सकते हैं ये अमृत भारत योजना के तहत इसको रीडेवलपमेंट किया जाना है, आप देख सकते हैं। तो आपको ओवरऑल बात बता दूं कि अहमदाबाद असारवा से लेकर रखियाल तक का CRS हो चुका है, जो भी लोको ट्रायल है वो हो चुका है। और रखियाल से प्रांतिता जो भी वायरिंग का काम है वो कर लिया गया है, उसका फिनिशिंग का वर्क अभी बाकी है, अभी चल रहा है फिनिशिंग का वर्क। और आपको पहले ही बताया है कि प्रांती से लेकर हिम्मतनगर का ऑलरेडी काम कर लिया गया है और हिम्मतनगर से लेकर श्यामला जी तक का अभी भी काम बाकी है दोस्तों। और Dungarpur से बात करें तो Dungarpur से बिछीवाड़ा का ऑलरेडी काम कर लिया गया है और उसका CRS भी कर लिया गया है, उसको ग्रीन लाइन भी दे दी गई है इंडियन रेलवे के मैप पे। और आपको और बता दूं, और बिछीवाड़ा से लेकर श्यामला जी तक का जो फिनिशिंग का वर्क है वो अभी चल रहा है। और हिम्मतनगर और श्यामला जी से लेकर हिम्मतनगर के बीच में अभी वायरिंग का शुरुआत करी गई है, अब पता नहीं कब तक हो पाएगा। अभी और एक आध दो महीने के लगने के आशा लग रहे हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज की जर्नी हम यहीं तक की थी। आपको अपडेट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और आपको ये अपडेट के साथ आपको वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे नए आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। ये बाय।